Chhattisgarh के 18 जिलों में जमकर बरसेंगे बादल। रायपुर, दुर्ग सहित कई जिलों में दो दिन भारी बारिश की चेतावनी, आठ जिलों में रेड अलर्ट। बता दें कि छत्तीसगढ़ के अधिकांश हिस्से में पिछले 24 घंटे में भारी वर्षा दर्ज की गई। बस्तर में सबसे ज्यादा बारिश हुई है, वहां दो स्थानों पर करीब 140 मिलीमीटर पानी बरस गया। कई जगहों पर भारी वर्षा रिकॉर्ड की गई है। रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर और सरगुजा में भी कहीं कहीं पर भारी वर्षा हुई है। छत्तीसगढ़ के अठारह जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की माने तो बंगाल की खाड़ी में मानसून की दिशा में बदलाव आया है। इसके कारण 24 घंटे तक लगातार बारिश की संभावना है। आठ जिलों में रेड अलर्ट जारी किया गया है। मौसम वैज्ञानिक एचपी चंद्रा ने बताया कि उत्तर आंध्र प्रदेश, दक्षिण ओडिशा तट के पास पश्चिम मध्य और उससे सटे उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी के ऊपर निम्न दबाव का केंद्र बना हुआ है। मौसम वैज्ञानिक एचपी चंद्रा ने बताया कि उत्तर आंध्र प्रदेश, दक्षिण ओडिशा तटों के पास पश्चिम मध्य और उससे सटे उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी के ऊपर निम्न दबाव का क्षेत्र बना हुआ है। वहीं पूर्व दक्षिण पूर्व की ओर पूर्व मध्य बंगाल की खाड़ी तक औसत समुद्र तल से एक दशमलव पाँच किलोमीटर की ऊंचाई तक फैली हुई है, जिसके चलते छत्तीसगढ़ में अगले 24 घंटे में तेज बारिश हो सकती है। मौसम विभाग के अनुसार रायपुर, दुर्ग सहित प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश हो सकती है। यहाँ येलो अलर्ट जारी किया गया है। बीजापुर और नारायणपुर सहित आठ जिलों के लिए ऑरेंज और रेड अलर्ट जारी किया गया है। दुर्ग संभाग में धमतरी, बालोद, राजनांदगांव और बस्तर संभाग सहित लगभग दस जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी है। मानसून की स्थिति में बदलाव के कारण कहीं कहीं पर गरज चमक के साथ आकाशीय बिजली गिरने की भी आशंका जताई गई है, इसलिए लोगों से सावधानी बरतने की अपील की गई है। मौसम ने 26 जुलाई से करवट बदली है। इसके चलते कई जगहों पर तेज और रुक रुक कर बारिश हुई है। ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि हल्की और मध्यम बारिश के बाद अब अगले दो दिनों तक तेज वर्षा होगी। मौसम विभाग के मुताबिक बारिश नहीं होने से दो दिनों में गर्मी और उमस के चलते तापमान में पाँच डिग्री सेल्सियस तक की बढ़ोतरी देखने को मिली है। दुर्ग जिले का अधिकतम तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस से बढ़कर बत्तीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान चौबीस दशमलव चार डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि मानसून द्रोणिका ओडिशा से लगातार आगे सरकती हुई छत्तीसगढ़ में फैल रही है। इससे बने चक्रवाती परिसंचरण से प्रदेश में बारिश की संभावनाएं बन गई हैं।